Welcome to only IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। ज्योग्राफी के करंट अफेयर्स के रिवीजन का ये हमारा तीसरा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम November महीने के ज्योग्राफी के करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल
एजियन सी के बारे में है। न्यूज में इसलिए रहा because इसी के आसपास सेवन मैग्नीट्यूड का एक अर्थक्वेक आया है जिसने टर्की और ग्रीस को प्रभावित किया है। इसमें ज़्यादा प्रभाव टर्की में देखने को मिला है, जहां पर कई सारी बिल्डिंग्स ढह गई, बहुत सारे लोगों की जान गई। खैर, ये यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से तो इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। इंपॉर्टेंट रहेगी एजियन सी की लोकेशन। अगर हम एजियन सी की लोकेशन की बात करें तो यहाँ मैप में आप एजियन सी को देख सकते हैं। आपको इसके वेस्ट में मिलेगा ग्रीक पेनिनसुला, जहाँ पर एक कंट्री आपको ग्रीस मिलेगी, और आपको इसके ईस्ट में यानी कि पूर्व की ओर मिलेगा एशिया माइनर। एशिया माइनर को एनातोलिया पेनिनसुला भी कहा जाता है, जिसमें आपको एक कंट्री मिलती है विद the name Turkey. तो टर्की और ग्रीस के बीच में है ये एजियन सी। अगर हम एजियन सी की लोकेशन को थोड़ा और डिस्क्रिप्टिवली देखने का प्रयास करें तो एजियन सी और यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट में आपको सी ऑफ मरमरा मिलेगा। इसके बीच में एक स्ट्रेट है, strait of Dardanelles. Sea of Marmara के नॉर्थ ईस्टर्न की लोकेशन में आपको मिलेगा ब्लैक सी, और ब्लैक सी का जो डिवीजन है सी ऑफ मरमरा से वो स्ट्रेट ऑफ बॉस्फोरस से होता है, जो यहाँ पे मेंशन नहीं है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। अगर आप एजियन सी की साउथ के एक्सटेंट को समझना चाहें तो एक आपको आइलैंड मिलेगा, क्रेट आइलैंड। क्रेट कह लीजिए, क्रेट ही कह लीजिए। ये जो आइलैंड है ये इसकी सदर्न बाउंड्री डिफाइन करता है एजियन सी की। तो ये पूरी ज्योग्राफिकल लोकेशन आपने एजियन सी की समझी है। एजियन सी के अगर आप फ्लोर की बात करेंगे तो वो मेनली लाइमस्टोन से मिला हुआ बना हुआ मिलेगा आपको। ये ग्रीस और टर्की के बीच में पड़ता है। इसी के भीतर आपको सी ऑफ क्रेट और थ्रेसियन सी भी मिलेंगे। तो चलिए, ये तो बात हो गई ज्योग्राफिकल लोकेशन के बारे में एजियन सी की।
जो हमारा अगला आर्टिकल है वो अर्मेनिया अजरबैजान पीस डील के बारे में है। काफी लंबे समय से ये दोनों देश संघर्ष कर रहे थे एक रीजन को लेकर, एक लोकेशन को लेकर, जिसका नाम है Nagorno Karabakh region. Nagorno Karabakh region को इस शेडोड एरिया में दिखाया गया है। ये नागोर्नो कार्बाख रीजन है जो कि अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में पड़ता है। विवादित टेरिटरी है। दुनिया भर की जो मोस्ट ऑफ द कंट्रीज हैं वो इसे अजरबैजान का मानते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द टेरिटरी पर जो शासन है वो अर्मेनिया के सेपरेटिस्ट ग्रुप का है, जो इस पूरे रीजन को अर्मेनिया में इंटीग्रेट करना चाहते हैं। अर्मेनिया एक ईसाई बाहुल्य देश है, यहाँ पर क्रिश्चियन मेजोरिटी है, जबकि अजरबैजान एक मुस्लिम बाहुल्य देश है।
अजरबैजान को तुर्की, पाकिस्तान समेत जो भी मिडिल ईस्ट की कंट्रीज हैं उनका समर्थन प्राप्त है। At the same time Armenia को रशिया, यूएसए और जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं उनका समर्थन प्राप्त है। अब यहाँ पर वेस्टर्न कंट्रीज के साथ समस्या ये है कि जिस तरीके से इस्लामिक कंट्रीज अजरबैजान को खुलकर समर्थन देते हैं, ओपन स्टेटमेंट देते हैं, ऐसा वेस्टर्न कंट्रीज नहीं कर पाती। वो हमेशा बैलेंस करने का प्रयास करते हैं। इसी प्रयास में अभी रशिया ने इमीडिएशन करते हुए दोनों के बीच में एक पीस डील साइन करवा दी है, जिसमें कहीं ना कहीं अजरबैजान को फायदा हुआ है, क्योंकि इसमें स्टेटस को को मेंटेन करने की बात की गई। कहा गया जो यथास्थिति है उसे रहने दिया जाए। अब यथास्थिति के मामले में अजरबैजान ये जो रीजन है नागोर्नो काराबाख का, उसका 15 से 20 परसेंट रीजन इस पूरे संघर्ष के दौरान ऑक्यूपाई कर चुका है। मतलब वो रीजन अब अजरबैजान के पास ही रह जाएगा। ये रीजन एक लैंडलॉक्ड रीजन है साउथ कॉकेसस में। कॉकेसस जो है वो ब्लैक सी और कैस्पियन सी के बीच का रीजन है। यहाँ पे काराबाख माउंटेन रेंज मिलता है, उसी से इसका नाम भी ड्रॉ होता है। ये वेस्टर्न एशिया और ईस्टर्न यूरोप के बीच में पड़ता है। इंटरनेशनली अजरबैजान का पार्ट माना जाता है, लेकिन कंट्रोल किया जाता है अर्मेनियन सेपरेटिस्ट के द्वारा। ये बेसिक बातें हमने देख ली हैं। अर्मेनिया और अजरबैजान के बारे में इस पीस डील में ये बोला गया कि दोनों जो जहां पर है वहां रुक जाएगा, मिलिट्री ऑपरेशंस सब सस्पेंड कर दिए जाएंगे। रशिया के जो पीस कीपर्स हैं वो यहाँ पर देखिए, ये जो रेड कलर का एरिया है वो यहाँ पर पीस कीपर्स आएंगे ताकि दोनों के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है उसे अवॉइड किया जा सके, ये कॉन्फ्लिक्ट में ना जाएं। एट द सेम टाइम जो लैकिन कॉरिडोर है वहां पर भी रशियन फोर्सेस होंगी। एक्चुअली में मैं इसे थोड़ा सा क्लीन कर देता हूँ, फिर क्लियर होगा। यहाँ पर ये जो सेम कलर आप देख रहे हैं, let me take a pen, ये कलर और ये कलर, एक्चुअली में ये जो रीजन है ये अजरबैजान का है। तो यहाँ से इन्हें एक कॉरिडोर मिला हुआ है यहाँ तक आने का। संघर्ष की स्थिति, इस स्थिति में इस कॉरिडोर पर भी खतरा होगा, इसीलिए रशियन फोर्सेस इस कॉरिडोर पर भी होंगे जो अजरबैजान को उनके बाकी के रीजन से जोड़ता है। ये चीजें क्लियर हुई हैं। यहाँ पर देखिए ये भी कहा गया है कि जो भी डिस्प्लेस्ड पर्सन हैं वो लोग अपने अपनी जगह पे वापस आ जाएंगे, जो भी उनकी टेरिटरीज थी, दोनों जो प्रिजनर्स ऑफ वॉर हैं और डेड बॉडीज हैं उन्हें एक्सचेंज करेंगे। तो ये पूरा जो आर्टिकल रहा that was Armenia Azerbaijan peace deal के बारे में। अगला आर्टिकल चार चापोरिस ऑफ आसाम के बारे में है। हाल ही में एक म्यूजियम को लेकर वहां पर कंट्रोवर्सी चल रही है। एक्चुअली में जो रूलिंग पार्टी है वहां पर, उन्होंने मार्च में एक रिपोर्ट निकाल के बोला था, एक प्रपोजल रखा था कि हम एक बनाएंगे म्यूजियम जहां पे जो चार चापोरीज के रीजन में रहने वाली मियाँ पॉपुलेशन है उनके कल्चर को हम वहां पे एग्जिबिट करेंगे, दिखाएंगे। तो अभी एक अपोजिशन पार्टी के लीडर ने बोल दिया कि आप ये म्यूजियम बना दीजिए जो आपके प्रपोजल में है। तो फिर जो रूलिंग पार्टी के लीडर्स थे वो आ गए, बोले नहीं हम ये नहीं बनाने देंगे, ये तो बाहर के लोग हैं, बांग्लादेश से आए हैं, हम इनके कल्चर को क्यों दिखाएंगे। So that was all about brief about a controversy. Controversy हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, चार चापोरीज रीजन हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है और मियाँ पॉपुलेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, that can be asked in exam. Population जो कंट्रोवर्सी है it has a political background, तो वो हमारे लिए वर्थलेस है। चार चापोरिस के बारे में बात करते हैं। देखिए चार जो होता है एक फ्लोटिंग आइलैंड होता है जो नदियों में तैरता हुआ दिखता है, और चापोरीज नदी के किनारे का वो हिस्सा होता है रिवर बैंक में जिसमें अक्सर फ्लड उसको प्रभावित करता है, नुकसान पहुंचाता है। कई बार इन दोनों वर्ड्स को इंटरचेंजेबली इस्तेमाल किया जाता है, बिकॉज ऐसा होता है जो एरिया नदी में तैर रहा है वो कई बार किनारे लग जाता है तो वो चापोरीज बन जाता है। मैंने आपको बताया जो चार है वो नदी के भीतर फ्लोटिंग आइलैंड है और चापोरीज इस किनारे के एरिया को कहते हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि जो ये एरिया तैर रहा है, मतलब जो चार है वो आके किनारे लग जाता है। चार कार आप कुछ भी बोल सकते हैं, जो भी प्रोनाउंसिएशन में आए, तो ये किनारे आके लग जाएगा तो ये चापोरीज बन जाएगा। ये एरिया जो किनारे है ये कट के तैरने लग जाएगा तो ये चार बन जाएगा। तो चार और चापोरीज को इंटरचेंजेबली इस्तेमाल करते हैं बिकॉज ये वाटर के फ्लो के मुताबिक चेंज होता रहता है। तैरने वाला हिस्सा किनारे लग जाता है, किनारे वाला हिस्सा कट के तैरने लग जाता है। तो चार चापोरीज है क्या, ये आप समझ गए। अब देखिए ये काफ़ी फ्लड प्रोन एरिया में आता है, पानी का अक्सर बहाव रहता है, तो जो भी लोग यहाँ पे रहते हैं उन्हें कई तरीके की प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। लार्जली यहाँ पे बंगाली ओरिजिन की मुस्लिम पॉपुलेशन रहती है जिन्हें मियाँ कहा जाता है। इसके अलावा कुछ और भी जातियाँ रहती हैं, कम्युनिटीज़ रहती हैं, जैसे कि मिशिंग्स, देवरीज, कोचरीज और नेपालीज भी यहाँ पर रहते हैं। जो पॉपुलर इमेजिनेशन है वो यही है कि जो बंगाली स्पीकिंग मुस्लिम्स यहाँ पर रहते हैं वो ड्यूबियस नेशनैलिटी के हैं, वो India के नहीं हैं। मियाँ लोग जो यहाँ पे रहते हैं। मियाँ देखिए एक कम्युनिटी है जो मुस्लिम माइग्रेंट्स कभी India में आए थे बहुत पहले से लेकर, अंग्रेजों के समय से लेकर अभी तक, ये उनके वंशज हैं, जो कि कई बार अभी लेटेस्ट में बात करें तो बांग्लादेश के बनने के बाद कई सारे लोग बांग्लादेश से भी आए हुए हैं आसाम में, उन्हें मियाँ कहा जाता है। मियाँ जो वर्ड है ये बहुत सम्मानजनक नहीं है, अपमानजनक तरीके से या डेरोगेटरी मैनर में ये उस कम्युनिटी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उन्हें मियाँ कहते हुए। जो कम्युनिटी है वो कई सारी वेव्स में India में आई है। ब्रिटिश एनेक्सेशन जब आसाम का हुआ था 1826 में, तब भी जो मुस्लिम बाहुल्य इलाका था वहाँ से लोग आए थे। 1971 में जो बांग्लादेश नए देश के रूप में उभरा तो वहाँ से भी कई सारे लोग उस समय जब पाकिस्तान ने हमला किया था बांग्लादेश के ऊपर, तो उस समय भी कई सारे लोग यहाँ पर आए थे, तो उन्हें ही मियाँ कहा जाता है। अगला आर्टिकल साइक्लोन निवार के बारे में है। अभी हाल ही में कोस्टल तमिलनाडु और पुदुचेरी का जो इलाका है वहाँ पर साइक्लोन निवार हिट कर चुका है और ये सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म में कन्वर्ट हो गया है। अब ये सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म का मतलब विंड की स्पीड से मेजर किया जाता है, इसका क्लासिफिकेशन होता है। अगर विंड स्पीड 31 किलोमीटर से पर आवर से कम है तो लो प्रेशर एरिया बिल्ट होता है। बाद में जब ये स्पीड बढ़ती है 31 से 49 होती है तो डिप्रेशन क्रिएट हो जाता है। 50 से 61 के बीच जब स्पीड बढ़ती है तो डिप्रेशन डीप हो जाता है, मतलब अब ऐसा लगने लगता है कि स्टॉर्म बनेगा। और जब विंड स्पीड 62 से 88 किलोमीटर पर आवर हो जाती है, मतलब साइक्लोनिक स्टॉर्म बन चुका है, साइक्लोन आ चुका है।
जब ये स्पीड और बढ़ जाए 89 से 118 किलोमीटर पर आवर हो जाए, तो इस स्टेज पर साइक्लोन को सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म बोलते हैं। अभी जो तमिलनाडु में साइक्लोन आया है वो इस स्टेज पर पहुंच गया है। अगर स्पीड और भी बढ़ जाए 119 टू 221, तो इसे वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म कहा जाता है। और अगर स्पीड 222 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा हो जाए विंड स्पीड, तब उसे सुपर साइक्लोन कहा जाता है। तो ये क्लासिफिकेशन है। अभी खैर जो स्टेज है वो सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म का है, जिसमें ये साइक्लोन निवार पहुंच गया है। ये जो साउथ वेस्ट रीजन है बे ऑफ बंगाल का, वहां पर तमिलनाडु के कोस्ट के दूरी पर इमर्ज हुआ और तमिलनाडु पुदुचेरी को हिट करता हुआ अंदर की ओर आ रहा है। अगर ये साइक्लोन और स्ट्रेंथन होता जाता है, इंटेंसिफाई हो जाता है, तो ऐसा कहा जा रहा था कि ये बाद में एक सीवियर साइक्लोन में कन्वर्ट होगा, जो कि वो हो ही गया है। इसका नाम निवार रखा गया है, जो प्रपोजल ईरान ने दिया था कि इस साइक्लोन का नाम हम निवार रखेंगे। इसके पहले 2018 में एक साइक्लोन आया था गाजा, जो कि दूसरा ऐसा साइक्लोन था जिसने पिछले दो सालों में, मतलब गाजा इसके पहले 2018 में था, फिर ये दूसरा है जिसने तमिलनाडु को हिट किया है। साइक्लोन्स का नाम कैसे रखा जाता है? देखिए, इस पूरे रीजन में बे ऑफ बंगाल, अरेबियन सी का ये जो पूरा रीजन है, यहाँ पर जो भी साइक्लोन आते हैं उसमें तेरह देश नाम रखते हैं। उन तेरह देशों के नाम हैं Bangladesh, India, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Sri Lanka, Thailand, Iran, Qatar, Saudi Arabia, UAE और यमन। ये सभी लोग इस रीजन में साइक्लोन्स के नाम रखते हैं। ये सभी तेरह कंट्रीज तेरह तेरह नामों की एक लिस्ट जारी कर देती हैं, जिसको अल्टरनेटिवली सेट कर दिया जाता है। तो जो साइक्लोन आएगा, जिसका नंबर होगा उसका नाम वहां पे रख दिया जाएगा, ठीक है। और ये जो मैकेनिज्म है इसे वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा एग्री किया गया है। मतलब एक इस कंट्री का नाम, फिर दूसरे का, फिर तीसरे का, ऐसे नाम सेट कर देते हैं। अब एक साइक्लोन आया तो इनका नाम रख गया, दूसरा आएगा तो इनका नाम आ जाएगा, तीसरा आएगा तो इनका नाम आ जाएगा, ऐसे ही नाम रखा जाता है। इसे वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और United Nations Economic and Social Commission for Asia and Pacific ने, जो उनका 27 सेशन हुआ था 2000 में, उसे इस मैकेनिज्म को एक्सेप्ट किया गया था। इसके पहले जो India ने अपने नामों की लिस्ट दिया उसमें कुछ इंपॉर्टेंट नाम है गति, तेज, मरासू, आग और नीर। ये नाम India ने सजेस्ट किए हैं अभी तक। साइक्लोन कैसे बनते हैं? देखिए, साइक्लोन बनने की सबसे ज़रूरी चीज़ तो ये है कि वहाँ का जो सी सरफेस टेम्परेचर है वो 27 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हो और वहाँ पर मॉइस्चर हो, ये ज़रूरी है। यही वार्म टेम्परेचर और मॉइस्चर फ्यूल की तरह काम करता है इस पूरे साइक्लोन के लिए। इक्वेटर के आसपास ही वार्म वाटर ओशन वाटर्स में बनते हैं। होता यह है कि समंदर का पानी जब गर्म होता है तो उसके ऊपर पड़ने वाली हवा गर्म होकर ऊपर उड़ जाती है, तो यहाँ पर लो प्रेशर बन जाता है। आसपास का जो हाई प्रेशर होता है वो हवा जो है लो प्रेशर की ओर आती है, फिर यहाँ से आएगी, मॉइस्चर इस हवा में रहता है, ये वापस से ऊपर उड़ जाएगी, हवा आती रहेगी, गर्म होकर ऊपर उठती रहेगी। इस सर्कुल इस पूरे फ्लो में एक सर्कुलेशन क्रिएट हो जाता है। जब हवा ऊपर जाती है तो मॉइस्चर जो है वो कंडेंस होकर बादल में कन्वर्ट हो जाता है, फिर बारिश शुरू हो जाती है और जितना ज़्यादा ये वार्म एयर ऊपर जाती रहेगी ये सर्कुलेशन बढ़ता रहेगा। बीच में उसके बाद एक आई बन जाती है, लो प्रेशर एरिया, जहां पर आपको पूरा रीजन बिल्कुल शांत मिलता है। और ये पूरा जो मैकेनिज्म है वो इंटेंसिफाई होकर जब किसी लैंड रीजन को हिट करता है तो काफ़ी तबाही मचाता है। जो सिस्टम ऑफ क्लाउड और विंड तैयार होता है इस पूरी प्रक्रिया में, उसे ही साइक्लोन कहा जाता है। ये और भी तेजी से रोटेट करना शुरू कर देते हैं और इनके बीच में आई फॉर्म हो जाता है, वो बात तो मैं आपको बता ही चुका हूं। देखिए डायरेक्शन की अगर हम बात करें तो इनका जो डायरेक्शन है वो नॉर्थ में, इक्वेटर के नॉर्थ में ये काउंटर क्लॉकवाइज रोटेट करते हैं, मतलब ऐसे, ठीक है, और साउथ में ये क्लॉकवाइज रोटेट करते हैं, यानी कि ऐसे। हमारा जो अगला आर्टिकल है वो इथियोपिया के टिग्रे रीजन के बारे में है। हाल ही में यूनाइटेड नेशंस ने वार्न किया कि जो इथियोपिया का टिग्रे रीजन है वहां पर जो एक सिविल वॉर की कंडीशन बन रही है इथियोपियन गवर्नमेंट और टिग्रे रीजन की जो आर्मी है, गवर्नमेंट है, उनके बीच में, उसकी वजह से लगभग 9 मिलियन लोग डिस्प्लेसमेंट की कगार पर आ सकते हैं, डिस्प्लेस हो सकते हैं, उन्हें अपनी जगह छोड़नी पड़ सकती है। टिग्रे रीजन की बात करें तो ये देखिए इथियोपिया का मैप है, थोड़ा बड़ा भी देख सकते हैं। ये इथियोपिया है, एडिस अबाबा इसकी कैपिटल है, इसके बिल्कुल नॉर्थ में टिग्रे रीजन है। इथियोपिया को टोटल 10 रीजन्स में डिवाइड किया गया है। वहां पे जो रीजन्स हैं उन्हें समटाइम्स किलिलात भी बुलाया जाता है। तो जो एक रीजन है, मतलब स्टेट कह लीजिए, उसे वो लोग रीजन बोलते हैं। तो टिग्रे रीजन बिल्कुल नॉर्थ में है। इथियोपिया में देखिए एक प्रकार की रिपब्लिकन गवर्नमेंट है। रिपब्लिकन गवर्नमेंट का मतलब ये है कि जो भी रीजन्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा ऑटोनॉमी है, मतलब उन रीजन्स की अपनी पार्लियामेंट होती है, अपनी आर्मी होती है। उनको ऐसा राइट भी दिया गया है कि अगर वो इथियोपिया के साथ नहीं रहना चाहते तो सर्वसम्मति से रेफरेंडम करा के इथियोपिया से अलग भी हो सकते हैं। कुल मिला के वहां का जो रिपब्लिक है उसमें राज्यों को बहुत ज़्यादा आज़ादी है, और अगर सेंटर में कोई और गवर्नमेंट हो, राज्य में कोई और गवर्नमेंट हो, तो ऐसी स्थिति में कन्फ्रंटेशन हो सकता है। बिल्कुल ऐसा ही 2018 में हुआ भी। 2018 में जब वहां पर प्राइम मिनिस्टर एबे अहमद आए तो टिग्रे में अपोजिशन पार्टी थी, तो वहां की गवर्नमेंट के साथ उनका कन्फ्रंटेशन स्टार्ट हो गया। कन्फ्रंटेशन इस तरीके से बढ़ा कि अब टिग्रे की जो आर्मी है और जो सेंट्रल आर्मी है प्राइम मिनिस्टर एबी अहमद की, उसके बीच में एक सिविल वॉर की कंडीशन बन गई है। कन्फ्रंटेशन काफी आगे बढ़ चुका है। जैसा कि मैंने आपको बताया स्टेट्स काफी इंपावर्ड हैं तो उनके पास अपनी आर्मी होती है। तो जो टिग्रे है वो टिग्रेयान, इरोब और कुनामा जो पीपल हैं, जो लोग हैं एथनिसिटी के, उनका घर है। टिग्रे बॉर्डर करता है इरिट्रिया के साथ और सूडान के साथ। बाकी साउथ में इथियोपिया के ही रीजन्स हैं, अमारा और अफार। ये आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं, इतना डिटेल कोई नहीं पूछेगा। ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका का पार्ट है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका में देखिए चार देश आते हैं, एक तो इथियोपिया, दूसरा इरिट्रिया, तीसरा जिबूती और चौथा सोमालिया। ये चारों हॉर्न ऑफ अफ्रीका का पार्ट है। ऐसा माना जाता है कि जो टिग्रे रीजन है वो इथियोपिया के बाकी रीजन्स की तुलना में ज़्यादा वेल्दियर है, इसीलिए वो खुद को एसर्ट भी ज़्यादा करते हैं। इथियोपिया में जो फेडरल सिस्टम है वहाँ पे रीजन्स को अलाउड है कि वो अपनी आर्मी रख सकते हैं, अपनी पार्लियामेंट बना सकते हैं और खुद को आज़ाद भी कर सकते हैं। इथियोपिया के बारे में कुछ बातें हॉर्न ऑफ अफ्रीका पर है और ट्रॉपिकल लैटिट्यूड्स में पड़ता है। बॉर्डरिंग कंट्रीज की बात करें तो आपको नॉर्थ में इरिट्रिया मिलेगा, यहाँ मैप में देखिए। जिबूती मिलेगा नॉर्थ ईस्ट में, ये जो एरिया है ये जिबूती का है।
यहाँ पर कीनिया मिलेगा आपको साउथ में, और सूडान, ये सूडान है और ये साउथ सूडान है जो कि आपको वेस्ट में मिलेगा। अगला आर्टिकल गिलगिट बाल्टिस्तान के बारे में है। पाकिस्तान अभी प्लान कर रहा है कि वो तथाकथित रूप से जो गिलगिट बाल्टिस्तान का इलाका है उसे एक प्रोविंशियल स्टेटस का दर्जा देगा। सो कॉल्ड इसलिए बिकॉज ये एक्चुअली में India का पार्ट है जिसे पाकिस्तान ने अपने कब्जे में कर रखा है। दैट्स वाई हम कहते हैं तथाकथित रूप से गिलगिट बाल्टिस्तान। लोकेशन देखिए, अगर आप इसकी देखना चाहें तो मैप में आप यहाँ पर देख सकते हैं। जम्मू कश्मीर जो हमारा यूटी का पार्ट है उसी में ये आता है, नदर्न पार्ट में। ये जो बॉर्डर है ये चाइना के साथ शेयर करता है नॉर्थ में। इसके वेस्ट में आपको अफगानिस्तान मिलेगा और साउथ ईस्ट में कश्मीर, भारत का इलाका मिलेगा। ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज की अगर हम बात करें तो ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के साथ शेयर करता है, मतलब कश्मीर का वो हिस्सा जिस पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई कर रखा है वो ये नीचे वाला हिस्सा है। इस हिस्से से भी ये अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। अपार्ट फ्रॉम दैट जो India का यूटी है लद्दाख, ये उसके साथ भी जुड़ता है। पाकिस्तान इसको पीओके से अलग मानता है, हालांकि ये दोनों ही कश्मीर के हिस्से हैं और इस पर पाकिस्तान ने अपना कब्जा कर रखा है, लेकिन वो इसे सो कॉल्ड तरीके से आज़ाद कश्मीर कहता है और इसे गिलगिट बाल्टिस्तान कहता है। तो ये जो गिलटिस गिलगिट बाल्टिस्तान का इलाका है तथाकथित रूप से, उसे पाकिस्तान अब अपना पांचवा प्रोविंस बनाना चाहता है। पाकिस्तान में इसके अलावा चार एग्जिस्टिंग प्रोविंस हैं। इसे प्रोविंस का जो दर्जा दिया जा रहा है इसके पीछे मान्यता ये है कि चाइना का दबाव है, क्योंकि जो चाइना का सीपीईसी है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, वो इस एरिया से होकर गुजरता है। तो चाइना चाहता है कि इसे प्रॉपर प्रोविंस का दर्जा दे दिया जाए ताकि उनका इन्वेस्टमेंट सिक्योर रहे। यद्यपि पाकिस्तान काफ़ी लंबे समय तक इससे बचता रहा था, बिकॉज इसे प्रोविंस डिक्लेयर कर देने के बाद उसका जो क्लेम है, जो वो क्लेम कर, करता रहता है कि कश्मीर पूरा मेरा है, वो क्लेम उसका वीक हो जाएगा। लेकिन अभी चाइना के दबाव में वो ये करने को राज़ी हो गया है। India ने इसे बहुत ही स्ट्रांगली कंडेम किया है कि वो ऐसा कोई भी चेंज नहीं कर सकते India की किसी टेरिटरी में। सिग्निफिकेंस की अगर हम बात करें तो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, बिकॉज यहाँ पर vast reservoir of fresh water मिल जाएगा। चाइना तक जाने का ये एक रास्ता बनाता है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर यहीं से होकर गुजर रहा है। India ने पाकिस्तान के इस मूव पर सख्त आपत्ति जताते हुए ये बोला है कि पाकिस्तान इसे प्रोविंस डिक्लेयर करके जो उनका इलीगल ऑक्यूपेशन है जम्मू कश्मीर के इस हिस्से पर, उसे कमोफ्लॉक कर रहे हैं, छलावरण कर रहे हैं। India ने इस बात को कंप्लीटली क्लैरिफाई किया है कि UT of Jammu and Kashmir, Ladakh, जिसमें गिलगिट बाल्टिस्तान का इलाका भी आता है, वो सभी India का इंटीग्रल पार्ट है लीगल, कंप्लीट और इरिवोकेबल एक्सेशन के तहत, जो जम्मू एंड कश्मीर ने विलिंगली India में एक्सेप्ट किया था 1947 में। हमारा अगला article Luhri stage one hydro electric project के बारे में है। अभी हाल ही में cabinet committee on economic affairs ने 210, 210 megawatt Luhri stage one hydro electric project के लिए जो इन्वेस्टमेंट किया जाना है उसे अप्रूव कर दिया है। ये है क्या?
210 मेगावाट प्रोजेक्ट है जिसे सतलुज नदी के ऊपर डेवलप किया जाएगा। शिमला और कुल्लू जो डिस्ट्रिक्ट है हिमाचल प्रदेश के, वहाँ पर इस प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट किया जा रहा है, मतलब बनाया जा रहा है सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड के द्वारा। सिग्निफिकेंस की बात करें तो 758.20 मिलियन यूनिट इलेक्ट्रिसिटी को एनुअली ये जनरेट करेगा। इससे ग्रिड स्टेबिलिटी बनेगी, इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो को हम अच्छे से मेंटेन कर पाएंगे, पावर सप्लाई की पोजीशन भी डेफिनेटली इंप्रूव हो जाएगी इलेक्ट्रिसिटी अगर ज़्यादा बनाई जा रही है तो। इसके अतिरिक्त ये जो ग्रिड होगा वो 6.1 लाख टन का कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन भी करेगा, बिकॉज अगर हम थर्मल पावर प्लांट के माध्यम से ये बिजली पैदा कर रहे होते तो हम बहुत ज़्यादा पोल्यूशन करते। अपार्ट फ्रॉम दैट ये एयर क्वालिटी को इम्प्रूव करेगा उस रीजन में, क्योंकि हम एक रीन्यूएबल सोर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी के प्रोडक्शन के लिए। सतलुज रिवर के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए जो नदी है ये मानसरोवर राकाज लेक से निकलती है, वेस्टर्न तिब्बत में ये लेक पड़ती है मानसरोवर लेक। ये इंडस नदी की ईस्टर्न मोस्ट ट्रिब्यूटरी है। इंडस नदी की देखिए पांच ट्रिब्यूटरीज हैं। इंडस को अगर हम इसके अतिरिक्त लेते हैं तो झेलम, चेनाब, रावी, बियास, सतलुज। देखिए ये इंडस रिवर है, ये है झेलम, ये है चेनाब, ये है रावी, यहाँ पर देखिए आती है ब्यास और ये है सतलुज। तो ये सबसे ईस्ट में पड़ती है, सबसे पूर्व में आपको सतलुज ही मिलेगा। लॉन्गेस्ट है पांच जो ट्रिब्यूटरीज हैं इंडस की, उनमें से सबसे लंबी यही है। और पंजाब में जो पांच नदियां बहती हैं उनमें से एक ये भी है। डैम की बात करें तो भाखड़ा डैम है जो इस नदी पर बनाया गया है, जो नियर बाई एरियाज़ को इरिगेशन के लिए पानी दे देता है। फिरोजपुर से लेके फजिल्का ये एरिया है जहाँ पर ये India और पाकिस्तान के बीच में लगभग 120 किलोमीटर की बाउंड्री बनाती है। ये देखिए एरिया आपको फजिल्का का दिखाया गया है और यहाँ पर फिरोजपुर आपको मिलेगा। तो ये पूरा बाउंड्री ये India पाकिस्तान के बीच में जो सतलुज, सतलुज नदी है वो बनाती है। सिग्निफिकेंस, इसका जो पानी है वो India के इंडस वाटर ट्रीटी के तहत सतलुज का जो पानी है वो India को मिला है। इंडस, झेलम और चेनाब ये तीनों पाकिस्तान के पास हैं। रावी, ब्यास, सतलुज मतलब मैक्सिमम वो उनका पानी पाकिस्तान यूज़ करता है और रावी, ब्यास, सतलुज का जो पानी है, इंडस, झेलम, चेनाब का पाकिस्तान, रावी, ब्यास, सतलुज का India, लार्जली इसका पानी हम इस्तेमाल करते हैं। तो इरिगेशन की जो प्रॉब्लम है वो आसपास के रीजन में ये एड्रेस करने का प्रयास करता है। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो मानसर लेक रिजुविनेशन प्लान के बारे में है। Union minister of north eastern region, जिन्हें डोनर कहा जाता है, उन्होंने अभी comprehensive master Mansar lake rejuvenation development plan को रिलीज किया, इनॉग्रेट किया। ये कॉम्प्रिहेंसिव प्लान है जिसके माध्यम से मानसर लेक को कॉम्प्रिहेंसिवली, जो कि काफ़ी सेक्रेड माना जाता है, पवित्र माना जाता है, हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है, महाभारत से जोड़कर इसकी इंपॉर्टेंस ड्रॉ की जाती है। ये सेकंड बिगेस्ट टूरिस्ट डेस्टिनेशन है जम्मू रीजन का। इसे प्रिजर्व करना इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी ज़रूरी है ताकि यहाँ का फ्लोरा फौना प्रिजर्व रहे। मानसर लेक के बारे में बात करें तो जम्मू से बासठ किलोमीटर की इसकी डिस्टेंस है। सुरिनसार लेक और मानसर लेक को ट्विन लेक के नाम से पुकारा जाता है, जुड़वा लेक कहा जाता है इन्हें। सुरिनसार रेनफेड है, मतलब जो बारिश का पानी होता है ये उससे भरता है, कोई परमानेंट डिस्चार्ज नहीं है पानी निकलने का। मानसर लेक की बात करें तो जो सरफेस रन ऑफ होता है, जो पानी बहकर जाता है ज़मीन पर से, प्राइमरली जो पैडी फील्ड्स होते हैं वहाँ से, वो उससे भरता है और रेनी सीजन में पानी की मात्रा डेफिनेटली बढ़ जाती है। जो मानसर है उसकी काफ़ी बढ़िया इंपॉर्टेंस है पिलग्रिमेज के पॉइंट ऑफ व्यू से, हेरिटेज पॉइंट ऑफ व्यू से भी। सीनिक अट्रैक्शन तो डेफिनेटली अच्छा है मानसर लेक का भी, फ्लोरा फोना और सीनिक अट्रैक्शन को भी लेकर लोग वहाँ पर देखने के लिए पहुँच जाते हैं। ये वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के तहत एक रामसार साइट भी है। India में राइट नाउ 39 रामसार साइट्स हैं जिन्हें डेजिग्नेट किया जा चुका है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए जो सुरिनसार मानसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये भी इन दोनों लेक्स के बीच में आपको मिलेगी। सोशली और कल्चरली काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लोकेशन यहाँ देखिए मैप में कुछ लोकेशंस दी गई हैं। ये वुलर लेक है, ये होकरसार लेक है, ये सोमोरीरी है और ये सुरिनसार मानसार लेक है। ठीक है, ये देखिए होकरसार लेक है। वो नेशनल मानसून मिशन के बारे में है। हाल ही में National Council of Applied Economic Research ने जो नेशनल मानसून मिशन है 2012 में लॉन्च किया गया था उसका इवेल्युएशन किया कि इसके कितने फायदे या नुकसान हो रहे हैं। इसे मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज ने 2012 में लॉन्च किया था। उद्देश्य ये था कि हम थोड़ा जो मानसून रेनफॉल प्रोडिक्शन है उसको बेहतर करें। देखिए एक समय था जब हमारे यहाँ मानसून प्रोडिक्शन होता था तो हम कहते थे अरे फालतू बोल रहे हैं, बारिश होगी होगी नहीं। वो बोलते थे तीन दिन में बारिश होगी, लेकिन हम मानते नहीं थे। लेकिन आज क्या होता है, अगर वो बोल देते हैं कि चौबीस घंटे में बारिश होगी मतलब होगी, अगर अड़तालीस घंटे में खूब मूसलाधार बारिश होगी मतलब होगी। तो अब हमारा जो मानसून प्रोडिक्शन है वो बेहतर हो गया है। इसके कई सारे फायदे होते हैं। हमारे किसान उसके हिसाब से प्लान कर लेते हैं चीज़ों को। बारिश अगर होगी अच्छी होगी तो उसके हिसाब से प्लानिंग करनी है, नहीं अच्छी होनी है तो उसके हिसाब से प्लानिंग करनी है। तो इसका इकोनॉमिक बेनिफिट भी होता है अगर हमें अच्छे से पता हो कि मानसून की कंडीशन क्या रहने वाली है। यहाँ पर ये academia research and development organisation के साथ कोलैबोरेट करते हैं। इन्होंने अब high H P C facilities develop कर ली है। हाई परफॉर्मिंग कंप्यूटिंग मैकेनिज्म है। क्योंकि जब प्रोडिक्शन किया जाता है तो बहुत सारा डेटा होता है जिसे बहुत ही स्पीडली प्रोसेस करना होता है, तो बहुत ही स्पीडली अब इसे प्रोसेस किया जा सकता है। दैट्स वाई हम अच्छा प्रोडिक्शन कर पाते हैं जिसका इकोनॉमिक बेनिफिट भी होता है।
आर्टिकल पंगडा विलेज के बारे में है। चाइना ने अभी भूटान की टेरिटरी में दो किलोमीटर घुसकर एक विलेज को स्टैब्लिश किया है जिसका नाम पंगडा विलेज उन्होंने रख दिया है। ये इंफॉर्मेशन पब्लिक डोमेन में तब आई जब चाइना के एक जर्नलिस्ट ने इसकी डिटेल्स को ट्वीट कर दिया। हालांकि बाद में उस ट्वीट को डिलीट कर दिया गया, लेकिन तब तक ये इंफॉर्मेशन पब्लिक डोमेन में हाईलाइट हो चुकी थी। चाइना ने इस विलेज को बॉर्डर एरिया में बिल्ड किया है। ये जो टेरिटरी है वो चाइना भूटान के डिस्प्यूटेड एरिया में भी मानी जा रही है। हालांकि सर्वसम्मति ये है कि ये एरिया भूटान का है। ये जो टेरिटरी है जहां पर ये गांव बनाया जा रहा है ये India भूटान चाइना जो ट्राई जंक्शन है उसके पूर्व में है, जो डोकलाम प्लेटू का एरिया है वहां पर। डोकलाम प्लेटू, ये नाम तो आपने बिल्कुल सुना होगा। 2017 में 72 डेज का स्टैंड ऑफ India और चाइना के बीच में इसी लोकेशन पर हुआ था। मैप में अगर आप गांव की लोकेशन देखना चाहें तो देख सकते हैं, ये भूटान है और यहाँ पर India का सिक्किम है।
सिक्किम से सटते हुए ये जो टेरिटरी है, यहाँ पर India की लोकेशन है, ये चाइना और ये भूटान। तो यहाँ पर इस जगह पे इस गांव को स्टैब्लिश किया गया है। भूटान के ऑफिशियल्स ने ये कहा कि ऐसा कोई भी गांव चाइनीज विलेज हमारी टेरिटरी में नहीं है, लेकिन India का ये मानना है कि ये India का अटेम्प्ट है कि वो ट्राई जंक्शन में फर्दर घुसने का प्रयास कर रहे हैं। चाइना ने कहा कि जिस गांव को भूटान में बताया जा रहा है वो चाइना का एरिया है। अगर हम डोकलाम प्लेटू की बात करें तो ये 100 स्क्वायर किलोमीटर का एक एरिया है जो India, भूटान और चाइना के ट्राई जंक्शन पे मिलता है। ये देखिए, ये डोकलाम प्लेटू है जो प्राइमरली भूटान पे है, India, चाइना और भूटान के जंक्शन पे। यहाँ पर जो आप एरिया देख रहे हैं इसे सिलीगुड़ी कॉरिडोर कहा जाता है, जिसे पॉपुलरली चिकन नेक भी कहा जाता है। ये India को India के नॉर्थ ईस्ट से जोड़ता है। चाइना इस एरिया में घुसने का प्रयास करता रहता है ताकि वो इस सिलीगुड़ी कॉरिडोर के नज़दीक पहुंच सके और इस पे भविष्य में कंट्रोल करने की स्थिति में हो, और India इस बात को लेकर हमेशा कंसर्न भी रहता है। तो ये डिटेल्स जो हैं वो डोकलाम प्लेटू के बारे में है। ये जो प्लेटू है वो तिब्बत के चुंबी वैली से और भूटान के हा वैली से घिरा हुआ है और India का सिक्किम भी इसके एक ओर पड़ता है। तो हमारा अगला आर्टिकल है वो पोलावरम प्रोजेक्ट के बारे में है। जो आंध्र प्रदेश की सरकार है उन्होंने अभी हाल ही में ये कहा कि जो पोलावरम प्रोजेक्ट है जो कि अभी कंटिन्यूड है वो 2022 के खरीफ सीजन में तैयार होने की संभावना है, हो जाएगा। खरीफ सीजन का मतलब ये है वही बरसात का महीना, जुलाई अगस्त वाला जो टाइम है, तब तक वो इसको प्रिपेयर कर देंगे। लोकेशन की बात करें तो जो पोलावरम प्रोजेक्ट है वो आंध्र प्रदेश में है। नदी कौन सी है जिस पर प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है, that is Godavari नदी। चूंकि इस प्रोजेक्ट का नाम पोलावरम पड़ा इसलिए है, ये प्रोजेक्ट आंध्र प्रदेश के पोलावरम गांव में है, इसी गांव से इसका नाम ट्रेस किया जाता है। यद्यपि जो इसका रिजर्वायर है जहां पर पूरा पानी स्टोर होगा वो आंध्र प्रदेश के अलावा छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में भी चला जाता है। प्रोजेक्ट एक मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट है, इसका इस्तेमाल इरिगेशन, हाइड्रो पावर यानी कि बिजली बनाने और पीने के पानी के लिए भी इस प्रोजेक्ट का इस्तेमाल किया जाएगा। अगर इस प्रोजेक्ट के स्टेटस की बात करें तो 2014 में आंध्र प्रदेश बाइफर्केशन एक्ट के माध्यम से इसे नेशनल स्टेटस प्रोवाइड कर दिया गया और इसका जो डिजाइन वगैरह है उसे भी थोड़ा बहुत चेंज कर दिया गया था। Let's talk about Godavari river. जो गोदावरी नदी है वो महाराष्ट्र में नासिक के नज़दीक में त्र्यंबकेश्वर नामक जो जगह है, त्र्यंबकेश्वर से ये राइज होती है। ये लगभग चौदह सौ पैंसठ, one thousand four hundred and sixty five kilometre की जर्नी तय करते हुए बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। इसका जो ड्रेनेज बेसिन है जहां से ये पूरा पानी कवर करती है वो महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा में भी फैला हुआ है। अपार्ट फ्रॉम that कुछ हिस्सा आपको मध्य प्रदेश, कर्नाटका और पुदुचेरी में भी मिलेगा। ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो प्रवरा, पूर्णा, मंजरा, पेनगंगा, वर्धा, वेनगंगा, प्राणहिता। प्राणहिता देखिए, वेनगंगा, पेनगंगा और वर्धा जब तीनों मिलती हैं तो प्राणहिता बनती हैं। इंद्रावती, मानेर और साबरी, ये सब इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं।
इसके बाद एक और न्यूज़ है जो वो है शहतूत डैम के बारे में। शहतूत डैम काबुल रिवर में बनाया जा रहा है अफगानिस्तान को एड प्रोवाइड करने के लिए। India ये डैम बना रही है। ये कहाँ पर है? तो काबुल जो प्रोविंस है, काबुल जो शहर है वहाँ पर है, और ये काबुल नदी की एक ट्रिब्यूटरी है मैदान रिवर, उस पर बनाया जा रहा है। तो काबुल भी एक नदी है, ये आपको पता होना चाहिए। काबुल शहर उस नदी के नाम पर रखा गया है और उसी नदी की जो ट्रिब्यूटरी है मैदान रिवर, उसके ऊपर ये डैम बनाया जाएगा। ये डैम सिर्फ ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड करेगा दो, जो काबुल शहर के दो मिलियन लोग, लोग हैं उनके लिए। क्यों India के लिए इंपॉर्टेंट है ये बताइए मुझे आप, क्योंकि ऑब्वियसली India को आप इसको आईआर से रिलेट कर सकते हैं। India के सॉफ्ट पावर मैनिफेस्टेशन का पार्ट है ये, और ये दिखाता है Bilateral relations कैसे इंप्रूव हो सकते हैं अलग अलग मेजर्स के थ्रू। अगला आर्टिकल है ट्रिस्टन दा कुना के बारे में। Tristan da Cunha largest fully protected marine reserve है जो कि कहाँ अवस्थित है, तो वो है अटलांटिक ओशन में। अब इसकी खास बात क्या है, क्यों इतना ये न्यूज़ में रहा है? खास बात यह कि इसमें बहुत ही कम लोग रहते हैं, केवल 300 से भी कम लोग यहाँ रहते हैं, और ये ऑलमोस्ट जो साउथ अटलांटिक है उससे 600 माइल की दूरी पर है। मतलब एक तरह से ऐसी ऐसी रीजन में जहाँ इसके आसपास कोई लैंड मास नहीं है, और ये यूके की आइसोलेटेड एक टेरिटरी है, ओवरसीज टेरिटरी। मतलब यूके के ऑब्वियसली कुछ आइलैंड्स पर कब्जा है, अलग अलग आइलैंड्स में, उन्हें हम यूके ओवरसीज टेरिटरी कहते हैं। तो ऑब्वियसली यूके जो है यूरोप में है, पर उसके कुछ ओवरसीज टेरिटरीज आइलैंड्स हैं जहां उन्होंने कब्जा अभी तक कर रखा है, उनमें से एक है ट्रिस्टन डा कुना, और ये एक वॉल्केनिक आइलैंड है साउथ अटलांटिक ओशन में। ठीक है, खास बात यह है कि इसकी लोकेशन क्या है, पहले एक बार देख लीजिए। ये इसकी लोकेशन है, बहुत ही ज़्यादा ये एक ऐसी लोकेशन में जो बहुत दूर है। अब देखिए 1500 माइल यहाँ पर है, 2000 माइल, 2100 माइल यहाँ पर है। तो ये ट्रिस्टन डा कुना की लोकेशन है। इसके आसपास जो नियरेस्ट में जो आइलैंड है वो सेंट हेलेना है, वो भी लगभग 1200 माइल दूर है। तो बहुत एक डिस्टेंट लोकेशन पे है ये। यहाँ इसका खुद का एक कॉन्स्टिट्यूशन है, यहाँ बहुत सारे सी बर्ड्स हैं। और खास बात यहाँ ये है कि ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और इनएक्सेसिबल आइलैंड है, इसे पहुँचना बहुत मुश्किल है। और खास बात इसकी है कि यूके ने इसको ब्लू बेल्ट प्रोग्राम के अंदर डाला है, जिसके तहत ये दुनिया की लार्जेस्ट नो टेक जोन है अटलांटिक का। मतलब यहाँ पर आप फिशिंग नहीं कर सकते, माइनिंग नहीं कर सकते, कोई भी ऐसी एक्टिविटी नहीं कर सकते, जिसकी वजह से यहाँ पर आप फिशिंग नहीं करेंगे, क्रॉलिंग नहीं करेंगे, सैंड माइनिंग नहीं करेंगे, कुछ नहीं कर सकते। तो इससे होता क्या भाई, यहाँ जो भी इकोसिस्टम है, यहाँ पे जो भी इकोलॉजी है काफ़ी सेंसिटिव है, जो लोकेशन है वो पहले ही बता रही है। तो इस सेंसिटिव लोकेशन की सेफ गार्डिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये। और दुनिया का चौथा और अटलांटिक का सबसे बड़ा ये ऐसा लोकेशन है जो कि नो टेक जोन है, जहां पर आप कुछ कर नहीं सकते, यानी कुछ ले नहीं जा सकते यहाँ से आप। तो ये किस लिए किया गया है, यहाँ के सेफ गार्ड करने के लिए। तो आपको लिए इंपॉर्टेंट ये है कि कि आपको लोकेशन पता हो कहाँ पर है ये। ट्रिस्टन डा कुना, ट्रिस्टन डा कुना है साउथ अटलांटिक ओशन में। इसके नियरेस्ट कौन सा आप कह सकते हैं आइलैंड है, तो सेंट हेलेना है, और केप टाउन के नियरेस्ट है ये। ठीक है, तो केप टाउन के नियरेस्ट है ये, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बहुत पास है, फिर भी बहुत दूर है ये। Just for the sake of location आपको पता होना चाहिए कहाँ पर है लोकेटेड, किसी में और किस आइलैंड के पास है और ये किस कॉन्टिनेंट के पास है। तो ये हो गई इसकी कहानी। अगला।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.